हेलो फ्रेंड आपका अपनी टेक्निकल में बहुत बहुत आगेते हैं आज की जुड़ी में हम बात करने वाल है कि आप कैसे भी किसी भी शॉमी डिवाइस के अंदर यहां पर अपड्रोर को एनेबल कर सकते हैं फोन में जाने के बाद आपको सिस्टम अपडेट में जाना है अगर आपके डिवाइस पर किसी भी तरह का सॉफ्ट्व अपडेट अवैलिबल है तो आप जाके उसको इंस्टॉल कर लिजिए और फ्रेंड्स अगर आप लेटर शॉजन में अल्रेडी है तो आप एक बार सिस्टम अपडेटर में जाके जरूर चेक कर लिजिएगा कि आपका जो होम लॉंचर है होम स्क्रीन लॉंचर है डिफॉल्ट लॉंचर है उसका कोई अपडेट अवैलिबल नहीं है अगर कोई को यहां परम क्लिक करना है alors जाते हैं आप पर इस तरीके से व्रेंडब n mezва यहां पर अच्छी नहीं लगी मुझे जैसे कि आपको पता होगा कि जैसे मैं मैं आपको यहां पर अपने नॉर्मॉल लॉंचर पर यांशर ले जातू हम यहां पर चलते हैं, फिर से settings पे जाएंगे, more पे जाएंगे और यहाँ पर home screen में जाने के बाद यह regular पे कर देते हैं, so friends, यहाँ पर आपको एक feature देखने को मिलता है, जो कि हम multiple uninstall करने को option, so friends, जैसे ही आप यहाँ पर click करते हैं, और friends, यहाँ पर अगर आप इनके उपर click करके, direct कुछ इस तरीके से install पे ले जाते हैं, so friends, आपको यहाँ पर यह बहुत अच्छा feature देखने को मिलता है, जो कि आप यहाँ पर अपने home screen से यहाँ पर access कर रहे थे, simply home screen पर click करके, आप यहाँ पर app drawer को select कर सकते हैं, so friends, यहाँ पर बहुत अच्छा देखने हुँ मिलता है, कि आप यहाँ पर app drawer का experience कर सकते हैं, कुछ users यहाँ पर POCO launcher को भी install कर लेते थे, जो कि बुरा नहीं है, फिर भी यहाँ पर आपको जब default launcher में वो चीज़ देखने को मिल दिया, तो हम यहाँ पर क्यों 3rd party apps के साथ जाएं, so friends, उमेद करता हूँ कि आपको यह video useful लगा होगा, so friends, अगर आखको वीडियो अच्छे लगए तो इस वीडियो को ज़रू लाइकिजिए, शेर कीजिएगा हो में चलको सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए सी तरह की trusting and useful वीडियो दिलाता हूँगा, thanks for watching and always keep smiling,